मीडिया एक ऐसा माध्यम है जिसके सहारे आम लोगों तक एक न्यूज को पहुंचाया जाता है। आज मीडिया ही नहीं बल्कि सोशल मीडिया जैसे Twitter, फेसबुक और यूट्यूब इत्यादि पर भी न्यूज को लोगों तक पहुंचाया जाता है। लेकिन न्यूज क्या है और उसे किस प्रकार से लोगों को दिखाना है, बताना है, ये डिपेंड करता है उस न्यूज चैनल या सोशल मीडिया चलाने वाले इंसान की मानसिकता पर। मीडिया को देश का चौथा स्तंभ जरूर कहा जाता है, लेकिन बहुत से ऐसे न्यूज चैनल्स हैं और अब यूट्यूब चैनल्स भी हैं जो अपने एजेंडे को आगे बढ़ाने के लिए, अपनी विचारधारा को आगे बढ़ाने के लिए कर्मठ दिखाई पड़ते हैं। हम सब जो कहीं ना कहीं मीडिया से जुड़े हैं, हमारा कर्तव्य है कि एक न्यूज को न्यूज की तरह ही लोगों को बताया जाए, पर ऐसा होता नहीं। कुछ ऐसे सेल्फ मेड पत्रकार जिन्हें वामपंथियों का गुर्गा कहा जाए तो गलत नहीं होगा, वो खबरों को अपनी विचारधारा के अनुसार प्रकाशित करते हैं। इन बहुत से सेल्फ मेड पत्रकारों में से एक है Saurabh Diwedi, जो the Lallantop नाम से एक यूट्यूब चैनल चलाते हैं, जो भले आज खुद को एक बड़ा पत्रकार मानते हैं, लेकिन आज भी अगर आज तक जैसे ब्रांड को इनके चैनल से हटा दिया जाए तो आज भी इन्हें एक हज़ार फॉलोअर्स नहीं मिलेंगे। इनका खबरों को तोड़ मरोड़ कर दिखाने का अपना एक स्टाइल है। इतने बड़े ब्रांड के साथ जुड़ने के बाद भी टटपूंजिए यूट्यूबर्स की तरह जो आकर्षक थंबनेल्स का उपयोग कर व्यूज गेन करते हैं, ये भी उसी प्रकार से अपने व्यूज के लिए मशक्कत करते दिखाई पड़ते हैं और नतीजा कि ऑडियंस असल न्यूज से भटकने लगती है। इनके व्यूज पाने की सनक का अंदाजा आप इस बात से लगा सकते हैं कि इनके टाइटल कुछ ऐसे होते हैं: हिटलर के लिंग की नाप, घाघरा चोली पहनकर घर में घुसा लड़का पकड़ाने के बाद मंजुलिका बन गया। इनके आधे से ज्यादा न्यूज अब केवल बॉलीवुड पर होते हैं, क्योंकि ये अच्छे से जानते हैं कि इनकी झूठी न्यूज अब लोगों के गले नहीं उतर रही है। आप खुद सोचिए, 1.85 करोड़ सब्सक्राइबर्स वाले चैनल के अगर 9000, 12000, 4000 व्यूज आ रहे हैं तो कहीं ना कहीं जिस प्रकार से न्यूज को सामने लाते हैं उसमें अब प्रॉब्लम है। और जब आप एक न्यूज को सीधे-सीधे ना दिखाकर तोड़ मरोड़ के अजीबो-गरीब थंबनेल्स बनाकर दिखाते हो तो वो किसी Fake news से कम नहीं होता। इसी प्रकार से एक फेक हेडलाइन के चलते अब राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग यानी NCPCR के प्रमुख ने the Lallantop को कहा है कि टूल किट गैंग की तरह काम करना बंद करिए और फर्जी न्यूज मत फैलाओ। दरअसल कोर्ट ने पिछले हफ्ते NCPCR से आंकड़े मांगे थे, जिसमें यह पूछा गया था कि कोरोना संकट काल में देश में कितने बच्चे अनाथ हो गए। NCPCR ने 1 जून को सौंपी अपनी रिपोर्ट में कोर्ट को बताया कि मार्च 2020 से लेकर 29 मई 2021 तक महामारी के कारण कुल 1742 बच्चे अनाथ हुए हैं। The Lallantop ने इसी रिपोर्ट के आधार पर एक आर्टिकल तैयार करते हुए सनसनीखेज हेडलाइन बनाई, जिसमें लिखा गया, NCPCR ने कोर्ट को बताया है कि मार्च 2021 के बाद से देश में 1742 बच्चे अनाथ हुए हैं। तो क्या Narendra Modi सरकार कम आंकड़े दिखाकर देश से झूठ बोल रही है?
दूसरी बात की जिस केंद्र सरकार पर ये आरोप लगा रहे हैं, जिन्हें नीचा दिखाना चाह रहे हैं, दरअसल ये आंकड़े उनके नहीं बल्कि राज्य सरकारों के हैं। Lallantop जिन आंकड़ों को मार्च 2021 के बाद का बता रहा है, वो दरअसल मार्च 2020 से अब तक के हैं। Lallantop के इस खबर को रिट्वीट करते हुए NCPCR अध्यक्ष प्रियांक ने कहा कि टूल किट एजेंडे की तरह खबरें मत परोसिए। NCPCR ने जो आंकड़े कोर्ट को दिए हैं उसमें स्पष्ट उल्लेख है कि आंकड़े मार्च 2020 से हैं, ना कि मार्च 2021 से। प्रियांक ने Lallantop को फटकार लगाते हुए कहा, फर्जी न्यूज मत फैलाओ। अब ये कोई पहली बार नहीं है जब the Lallantop fake news और ऊटपटांग हेडलाइंस और थंबनेल्स का इस्तेमाल कर चिरकुटिए की तरह अपने चैनल को आगे बढ़ा रहा है। अभी हाल ही में जब Lallantop ने सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट को मोदी का घर कह के प्रमोट करने की कोशिश की थी, तब भी इन पर काफी सवाल उठे थे। इन जैसे वामपंथी चैनल्स का काम यही होता है, सरकार के खिलाफ जहर उगलना। और जब आप इनसे कहोगे कि ऐसा क्यों कर रहे हैं, तो जवाब मिलेगा, हम निष्पक्ष पत्रकारिता करते हैं, सरकार से तो सवाल करेंगे ही। अरे भाई करो ना सवाल, लेकिन अगर सरकार कुछ अच्छा करे तो वो भी बताना तुम्हारा ही काम है और वो तुम कभी नहीं बताओगे तो फिर एक तरफा पत्रकारिता नहीं कहेंगे इसे तो क्या कहेंगे। The Lallantop ने एक समय में अच्छी शुरुआत की थी और अपने अनूठे तरह की पत्रकारिता के कारण जल्द ही लोगों के बीच पॉपुलर हो गए थे, लेकिन अब ऐसा नहीं है। अब पिछले कुछ सालों से ये एक एजेंडे के तहत न्यूज दिखाते हैं और सच्चाई को तोड़ मरोड़ कर पेश करते हैं, लेकिन झूठ ज्यादा दिन तक नहीं चलता और यही कारण है अब धीरे-धीरे लोग इस चैनल से खुद को दरकिनार करने में लगे हैं। जय हिंद, वंदे मातरम।